अन्डे टीवी पर आने वाले मुख्य शो हप्पू की उल्टन पल्टन के दरोगा हपू सिंग उर्फ योगिश तृपाथी और उनकी दबंग दुलन्या राजेश सिंग उर्फ गीतांजली मिश्रा इंदौर पहुंचे दौरान उन्हें राजीव टाइम से खास चर्चा की चर्चा में उन्हें दौर की चुम कर तारीफ की दौर आने के बाद वो बाबा महंकाल के दर्शन करने के लिए उज्जन रवाना हो गए राजीव टाइम से चर्चा में हपु सिंग बोले कि चार मार्श को ही शो की शिरुवात हो गई और इसे शो को पात साल पूरे हो चुके हैं उन्होंने कहा कि मैंने इतना सोचा नहीं था कि शो को इतनी सफलता मिलेगी इसके लिए उन्होंने शो के सभी दर्शकों को उन्होंने कहा कि उनका पूरा वक्त शो में ही निकल जाता है फिर भी उन्होंने जल्द ही फिल्मों में आने की बात कही है वही चर्चा में राजिस्या ने अपने सफर की शुरुआत को लेकर कहा कि 2010 से मेरे करियर की शुरुआत हुई और सबसे पहला शो दूरदर्शन का था उन्होंने कहा कि पब्लिक के बीच में उन्हें जो पहचान मिली वो उन्हें क्राइम पेट्रोल से मिली इस शूटिंग पिछले आठ महीने से चल रही है इसके पहले कामना पाठा के शो का हिस्सा थी उनकी शादी होने के कारण वो रोल मुझे मिला है मुझे पब्लिक में जो माननेता मिली या पहचान मिली वो क्राइम पेट्रोल से मिली भाशा को अगर छोड़ दे भाशा पे शुरुआत में थोड़ा सा स्ट्रगल करना परता था क्योंकि मैं बहुत साफ इंडी बोलती हूँ गया अलग बात है मेरी जड़े यूपी से हैं उसकी भावजूद जनम मेरा मुंबे में हुआ है तो भाशा का थोड़ा सा स्ट्रगल था इनिशली पट अब ठीक है गो विद फ्रू अला है बहराल हपू की उल्टन पल्टन सीडियल रात दस बजे हर सोमबास से शुक्रवार अनडी टीवी पर प्रसारित होता है इन दो से राज्यू टाइमस की रपॉब